Welcome to Chemistry Academy. आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे how to identify oxidizing agent and reducing agent. तो फर्स्ट ऑफ ऑल स्टार्ट करते हैं oxidizing agent, या फिर हम इनको बोलते हैं ऑक्सीडेंट्स भी बोलते हैं, ठीक है जी। फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी डेफिनेशन हम लोग पढ़ते हैं, कहते हैं oxidizing agent is a species. ये कैसी स्पीशी होती है? विच ऑक्सीडाइज अदर्स, जो दूसरों को तो ऑक्सीडाइज करता है बट इट सेल्फ गेट्स रिड्यूस, लेकिन खुद क्या होता है, ये रिड्यूस होता है। यानी कि हर वो कंपाउंड जो दूसरों की ऑक्सीडेशन करे लेकिन खुद रिड्यूस हो, उस कंपाउंड को हम बोलेंगे oxidizing agent. जैसे कि यहाँ पर एक नीचे एग्जांपल लिखी गई P B S plus four O three, यानी कि ओजोन जो है यहाँ पर ये oxidizing agent के तौर पर एक्ट कर रही है, ठीक है, क्योंकि ये क्या कर रही है, ये पी बी जो है ना लेड, उसको ऑक्सीडाइज कर रही है, ठीक है, और खुद क्या हो रही है, रिड्यूस हो रही है, किसमें, ये ऑक्सीजन में कन्वर्ट हो जाती है रिड्यूस होकर। समझे सभी स्टूडेंट्स को। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग करते हैं कि कौन कौन से ऐसे कंपाउंड होते हैं जो oxidizing agent होते हैं। यहाँ पर आप गौर से देखना है, फिर आपको समझ आएगी, ठीक है। कहते हैं मॉलिक्यूल्स ऑफ मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव, कौन से एलिमेंट्स जो मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स होते हैं उनमें आता है हमारे पास ओजोन आता है, ठीक है, उसके बाद हमारे पास आती है ऑक्सीजन आती है, ठीक है, उसके बाद हमारे पास फ्लोरीन आ जाता है, उसके बाद हमारे पास क्लोरीन आ जाता है, ठीक है। ये जितने भी एलिमेंट्स हैं ये वाले, ये सारे के सारे क्या होते हैं, ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, तो इसलिए ये oxidizing agent होंगे। कोई भी मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जो होता है वो oxidizing agent होता है। उसके बाद दूसरा पॉइंट इसका, elements in their highest oxidation state, ठीक है, highest oxidation state in compound. किसी कंपाउंड में अगर किसी एक एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट बहुत ज़्यादा हो, ठीक है, तो वो वाला कंपाउंड भी हमारे पास क्या होगा, oxidizing agent होगा। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं के एम एन ओ फोर, यहाँ पर क्या है, के एम एन ओ फोर है, यहाँ पर जो एम एन है मैंगनीज, ठीक है, उसका ऑक्सीडेशन नंबर आप लोग देख सकते हैं क्या है, यहाँ पर ऑक्सीडेशन नंबर है जी प्लस सेवन, तो इसका मतलब के एम एन ओ फोर जो है ये एक oxidizing agent है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए आप लोग K two C R two O seven, तो यहाँ पर जो क्रोमेट है, ठीक है, जो क्रोमियम है उसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस सिक्स है, तो इसका मतलब ये भी हमारे पास क्या एक oxidizing agent है, ठीक है। इसी तरह ये वाले जितने भी कंपाउंड दिए गए हैं, ये वाले कंपाउंड जो हैं ये सारे के सारे oxidizing agent हैं, इनका ऑक्सीडेशन नंबर बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, वो भी oxidizing agent ही होते हैं। उसके बाद आता है some oxides like magnesium oxide, calcium oxide, chromium oxide and hydrogen peroxide. ये वाले जो ऑक्साइड्स हैं ये भी सारे के सारे क्या है हमारे पास oxidizing agent हैं। समझाइए सभी स्टूडेंट्स को। तो इन की मदद से आप लोग पहचान सकते हैं कौन सा oxidizing agent है। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं, हम लोग इसके बाद बात करते हैं हम लोग reducing agent की। तो चलिए ये हम लोग स्टार्ट करते हैं reducing agent. Reducing agent का दूसरा नाम क्या आता है, हम लोग इसको रिडक्टेंट भी बोलते हैं, reducing agent, या फिर इनको क्या करते हैं हम लोग रिडक्टेंट भी कहते हैं। अब इसकी डेफिनेशन पहले पढ़ते हैं। Reducing agent are species which reduce and others, जो दूसरों को रिड्यूस करता है बट ऑक्सीडाइज इटसेल्फ, लेकिन खुद क्या होता है, ऑक्सीडाइज होता है, तो ऐसे कंपाउंड को हम बोलते हैं reducing agent बोलते हैं, जो दूसरों को रिड्यूस करे लेकिन खुद क्या हो वो ऑक्सीडाइज हो। अब देखते हैं कौन से ऐसे कंपाउंड जो reducing agent होते हैं। यहाँ पर नीचे पॉइंट देख सकते हैं आप लोग और से। तो उसमें पहला पॉइंट आता है कहते हैं metals of group first A, metals of group first A, पहले ग्रुप के जो होते हैं हमारे पास मेटल्स, वो सारे के सारे क्या आते हैं हमारे पास Reducing Agent होते हैं। मेटल्स ऑफ ग्रुप फर्स्ट है, यहाँ पर मैं आपको शो करवा देता हूँ metals of group first है। फर्स्ट ग्रुप के जो मेटल्स हैं वो सारे के सारे Reducing Agent होते हैं, जैसे उसमें आता है हमारे पास लिथियम आता है, सोडियम एटसेट्रा आता है। इसके अलावा ग्रुप टू की बात करते हैं तो उसमें भी चूँकि मेटल होती हैं तो वो भी सारे के सारे क्या होते हैं हमारे पास Reducing Agent होते हैं, ग्रुप टू के एलिमेंट्स जो होते हैं, ठीक है। उनमें हमारे पास मैग्नीशियम आता है, कैल्शियम वगैरह आ जाते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं नॉन मेटल्स की। नॉन मेटल्स में कौन कौन सा आता है हमारे पास, कार्बन, सल्फर, फास्फोरस और हाइड्रोजन। ये जो फोर एलिमेंट्स हैं नॉन मेटल, ये चारों क्या है हमारे पास, ये Reducing Agent हैं। इसके अलावा एच एक्स कंपाउंड जो होते हैं जिनको हाइड्रोजन हैलाइड भी कहते हैं, उसमें हमारे पास आते हैं हमारे पास एच आई आता है, एच बी आर आता है और एच सी एल आता है, ठीक है। ये भी हमारे पास क्या होता है, ये भी हमारे पास Reducing Agent होते हैं, ठीक है जी। उसके बाद हम लोग बात करते हैं मेटल हाइड्राइड की। मेटल हाइड्राइड जब ऑक्सीजन का सॉरी हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन नंबर माइनस वन हो तब हम बोलते हैं उसको हाइड्राइड, और वो जब हाइड्रोजन किसी मेटल के साथ अटैच हो जाए तो फिर हम बोलते हैं उसको मेटल हाइड्राइड। मेटल हाइड्राइड में कौन आता है हमारे पास, लिथियम हाइड्राइड आता है और कैल्शियम हाइड्राइड आता है, ठीक है जी। ये भी हमारे पास Reducing Agent होते हैं। उसके बाद लिखा है मॉलिक्यूल्स और compound in which the element has lowest oxidation state. पीछे हम लोगों ने पढ़ा Oxidizing Agent में हम लोगों ने पढ़ा है कि उसका हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, लेकिन Reducing Agent में क्या होती है, लोएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट होती है। समझे सभी स्टूडेंट्स को? तो अगर लोएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट हो तो वो Reducing Agent होगा। उसमें हमारे पास ये कुछ एग्जाम्पल नीचे दी गई हैं, इनको आप लोग गौर से देख लें। देखिए इनका ऑक्सीडेशन नंबर पहले में मरकरी का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस वन है, ठीक है। इसी तरह एच टू एस में माइनस टू है, प्लस वन है, फिर माइनस, फिर प्लस टू है, फिर प्लस टू है। तो ऑक्सीडेशन नंबर जो है ना वो बहुत कम है। पीछे हम लोगों ने जो पढ़ा जैसे मैंगनीज का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस सेवन आ रहा था तो उनमें ऑक्सीडेशन नंबर जो होता है बहुत हाई होता है, लेकिन ये वाले जो कंपाउंड होते हैं इनमें ऑक्सीडेशन नंबर बहुत कम होता है, ठीक है। उसके बाद लास्ट आती है हमारे पास example some organic acid. Organic acid जो है उसमें हमारे पास कौन कौन सा कंपाउंड आता है हमारे पास, ऑर्गेनिक एसिड में आता है हमारे पास फॉर्मिक एसिड आता है हमारे पास, ठीक है, C H C W H आता है। उसके बाद C W H taken twice मतलब ऑक्सालिक एसिड आता है, ठीक है। समझ आ गई सभी स्टूडेंट्स को? तो ये आज की वीडियो थी, उम्मीद है कि सभी स्टूडेंट्स को इस वीडियो की समझ आ गई है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल Chemistry Academy सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। अल्लाह हाफिज़।